दो दोस्तों को एक ही लड़की से प्यार हो जाता है। इस movie में हम यही देखेंगे और हम जानेंगे कि वो लड़की किसको मिलेगी। तो चलिए चलते हैं movie की तरफ। आज की हमारी movie है curiosa. ये दो हज़ार उन्नीस में आई थी। ये एक ट्रू story है। इस movie को पूरा देखिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मुझे लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ हम अपने मेन कैरेक्टर पियरे को देखते हैं। वो शीशे के पीछे से लड़कियों को देख रहा होता है। इनमें हमारी एक मेन कैरेक्टर होती है जिसका नाम मरी होता है। वो अभी अपनी सिस्टर और एक फ्रेंड के साथ होती है। पेरे एक्चुअल में अपने फ्रेंड हेनरी के साथ आया था। हेनरी मरी के सिस्टर से शादी करने वाला होता है। पेरी मरी के मदर के सामने दो लड़कियों के साथ फ्लर्ट कर रहा होता है। ये देखकर उसे अच्छा नहीं लगता, इसलिए उसकी मदर पियरे को दूर रखने की कोशिश करती है, लेकिन फिर भी वो मरी के पास चला जाता है। इन दोनों को मिलते हुए मरी की मदर ने देख लिया था। फिर पियरे वहां से चला जाता है। हमें पता है हेनरी मरी की सिस्टर से शादी करने वाला है, लेकिन अब वो मरी के प्यार में आ जाता है। वो उसके लिए दीवाना हो जाता है। उसे ये पता होता है कि पियरे मरी से प्यार करता है, लेकिन वो मरी के लिए अपने फ्रेंड को भी धोखा देने के लिए रेडी होता है। सबको यही लगता है कि वो मरी की सिस्टर को लेने आया है, लेकिन तब वो बताता है कि वो मरी से ही प्यार करता है। इसके बाद फिर मरी की शादी हेनरी से करा दी जाती है। वो काफी अमीर होता है, इसलिए कोई उसे मना नहीं करता। यहाँ मरी भी पियरे से प्यार करती थी, लेकिन फैमिली प्रेशर के कारण उसे ये शादी करनी पड़ती है। अगले सीन में हम पियरे और हेनरी को बात करते हुए देखते हैं। पियरे पूछता है कि तुमने मरी से शादी क्यों की? तो हेनरी कहता है कि मैं मरी से बहुत प्यार करता हूँ, मैं उसे पाने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। पियरे प्यार वगैरह में ज्यादा बिलीव नहीं करता। उसे लगता है ये सिर्फ एक शरीर की भूख होती है। हेनरी की शादी के बाद वो एक अलग कंट्री में घूमने चला जाता है और वो अपने साथ एक लड़की को लेकर आता है जिसका नाम होता है जोरा। इन सब के बारे में हेनरी मरी से बात करता है। वो कहता है कि पैरा वापस आ गया है और वो अपने साथ एक लड़की को भी लेकर आया है। उसे लगता है कि प्यारा उस लड़की के पीछे पूरा पागल हो चुका है। नेक्स्ट सीन में हम उस लड़की के साथ प्यारे और उसके फ्रेंड को देखते हैं जो सब उसको देखकर मजे ले रहे थे। एक दिन मरी प्यारे से मिलने आ जाती है। जोरा उसे रोकने की कोशिश करती है, लेकिन फिर भी वो अंदर आ जाती है। प्यारे पूछता है कि मैं जोरा के साथ हूँ तो तुम क्या जेलस हो? जब हेनरी ने तुम्हारे साथ शादी की तो मैं काफी गुस्सा हो गया था। मरी उसे कुछ नहीं कहती और उसे किस करने लगती है। इसके बाद दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। अब इन दोनों को ही मिलने की इच्छा होती है, तो मिलने की जगह का लोकेशन पियारे कोड वर्ड में एक न्यूज़पेपर में भेज देता है। मरी भी उसके कोड वर्ड्स पहचान लेती है। मरी उसको लेटर लिखकर कहती है, तुम मेरे फोटोग्राफ्स लो, मैं इन फोटोग्राफ्स के जरिए तुम्हारे साथ अमर रहना चाहती हूँ। पियरे उसके बहुत अच्छे अच्छे फोटोज लेता है। वो उससे कहता है कि मैं तुम्हारा लवर बनूंगा, मुझे पता है कि तुम मुझसे प्यार करती हो।
मरी कहती है कि इतना सीरियस मत होना, हम ये सिर्फ मजाक मजाक में ही कर रहे हैं। पियरे कहता है कि इन सब चीज़ों से हम हर्ट भी हो सकते हैं, लेकिन इन सब बातों के लिए मरी सोचने के लिए रेडी नहीं थी। वो हमेशा मिलने लग जाते हैं। एक दिन मरी पियरे से मिलकर लेट घर आती है। घर पर ऑलरेडी पियरे और हेनरी पहुंच चुके होते हैं। हेनरी कहता है कि तुम्हें इतना लेट कहाँ से हो गया। मरी कहती है कि मेरा किसी के साथ अफेयर चल रहा है, मैं उसी के साथ थी। हेनरी को ये सब बातें एक जोक लगती हैं और मरी भी इस पर काफी हंसती है। फिर ये तीनों बैठकर बात करते हैं। तो हेनरी पूछता है, पियरे तुम तो कई कंट्री घूम कर आए हो, वहाँ का एक्सपीरियंस कैसा था? पियरे बताता है कि वहाँ बहुत अच्छी जगह थी, वहाँ मुझे अलग अलग कल्चर्स और मुझे अलग अलग ट्रेडिशन भी देखने मिले और मुझे ये सारी चीजें काफी पसंद आई। वो कहता है अगर हो सकता तो मैं ये सारी चीजें रिकॉर्ड कर लेता। ये बातें करते हुए भी एक दूसरे से फ्लर्ट कर रहे होते हैं। मरी को पियरे से मिलने की बार बार तलब उठती है। हेनरी फिर अपनी और मरी की मैरिज एल्बम का फोटो दिखाता है। यहाँ मरी को लगता है कि वो अपनी शादी में काफी सैड थी। मरी के लिए पियरे ने एक फ्लैट लिया था, उसमें सामान रखने के लिए उसका फ्रेंड उसे मदद करता है। उसके फ्रेंड को सब कुछ पता होता है कि पियरे क्या क्या करता है। पियरे यहाँ पर हमेशा अलग अलग लड़कियों को लेकर आता था। फिर वो अपने फ्रेंड को एक नोटबुक दिखाता है जिसमें अलग अलग लड़कियों के डिस्क्रिप्शंस होते हैं, उनमें फोटोज भी होते हैं और फिंगरप्रिंट्स भी होते हैं। उसके फ्रेंड को ये बातें काफी अजीब लगती हैं। पियरे को इस तरह से लड़कियों को एक ट्रॉफी की तरह देखना उसे अच्छा नहीं लगता। पियरे को ये खुद नहीं पता होता कि वो ये सब चीजें क्यों करता था। एक दिन मरी और पियरे जब इंटीमेट हो रहे होते हैं तब पियरे मरी से पूछता है कि अगर मैं किसी और लड़की को हमारे बीच ले आऊं, यानी कि यहाँ पर एक साथ तीन लोग हों, तो इससे क्या तुमको प्रॉब्लम होगी? इस पर मरी पूछती है कि क्या मैं तुम्हारे लिए काफी नहीं हूँ? पियरे कहता है कि ऐसा नहीं है, मैं बस कुछ इंटरेस्टिंग करना चाहता हूँ। मरी पूछती है कि क्या तुम एक साथ दो लड़कियों को प्यार कर सकते हो? इस पर पियरे कहता है कि अगर मैं दूसरे के साथ भी हूँ लेकिन मेरा प्यार तुम्हारे लिए कभी कम नहीं होगा। लेकिन मरी ये बात इमेजिन भी नहीं कर सकती थी। वो कहती है कि तुम्हारे सिवा मैं किसी से प्यार नहीं कर सकती। जो भी आजकल पियरे के साथ चल रहा होता है वो इसके बारे में बुक लिख रहा था। ये बुक उसने पब्लिशर को भी दिखाई थी। हेनरी भी पब्लिशिंग में ही काम करता था, इसलिए जब एक दिन वो अपने कलीग के साथ डिनर कर रहा था तब ये बात छिड़ी। पियरे के बुक की जो फीमेल कैरेक्टर है उसको डिस्क्राइब किया जाता है, वो मरी की तरह ही मिलती जुलती है। हेनरी को इस बात पर शक होने लगता है, लेकिन वो ज्यादा सोचता नहीं है। एक दिन मरी जब पियरे के फ्लैट में होती है, वहाँ उसको एक नोटबुक मिलती है जिसमें जोरा के सारी इमेजेस होती हैं। इस बात से वो काफी जेलस हो जाती है। पियरे और मरी हमेशा एक साथ होते थे, लेकिन जब वो घर चले जाती थी तो पियरे किसी और लड़की को खोज लेता था और उसे अपने फ्लैट में लाकर उसकी फोटो शूट करता, उसकी फोटोज खींचता था। वो cheating करने पे भरोसा नहीं करता था। cheating करना उसके लिए एक आम बात थी। मरी की उसने बहुत सी फोटोज ली थी।
एक दिन जब वो उसे डेवलप कर रहा होता है तो मरी पूछती है, क्या ये मैं फोटो अपने पास रख सकती हूँ, हमारा एक सीक्रेट एल्बम रहेगा। प्यारे इस बात के लिए मान जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं हेनरी मरी को एक पार्टी में लेकर आता है। वहाँ वो जोरा को देखकर मरी को लगता है कि प्यारे जोरा से प्यार करता है। इस बात से वो काफी डिस्टर्ब हो जाती है। वो तुरंत घर जाना चाहती थी, लेकिन उसे हेनरी समझाकर रोक लेता है। हेनरी को मरी पे शक होने लगता है, इसलिए वो उसका लॉकर चेक करता है, जहां उसे मरी की न्यूड फोटोज प्यारे के साथ मिल जाती है। ये देखकर उसे काफी बुरा लगता है। फिर वो मरी को कन्फ्रंट करता है कि प्यारे तुमको प्यार नहीं करता, वो जिस तरीके से जोरा को ट्रीट करता है तुमको भी वो वैसे ही ट्रीट करेगा। वो और उसके सारे फ्रेंड्स जोरा का फायदा उठाते हैं। अगर तुम चाहती हो कि उसके फ्रेंड्स भी तुम्हारे साथ मजे लें तो मैं भी उस तरीके से तुमसे ट्रीट कर सकता हूँ। इसलिए फिर वो उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है, लेकिन मरी उसे रोक लेती है और कहती है कि मैं तुमसे प्यार नहीं करती। नेक्स्ट सीन में हम मरी और प्यारे को एक साथ देखते हैं। यहाँ मरी रो रही होती है। जब प्यारे उसे पूछता है तुम क्यों रो रही हो, तो मरी कहती है कि जोरा अब तुम्हारे साथ नहीं रहेगी, उसे तुम यहाँ से वापस भेज दो। जब प्यारे जोरा को कहता है कि तुम चली जाओ तो वो नहीं मानती। वो बोलती है कि मैं यहीं रहना चाहती हूँ, मैं यहाँ से नहीं जाना चाहती, मैं तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करती हूँ और तुम मुझे जो भी कहोगे वो मैं तुम्हारे लिए करूंगी। प्यारे मान नहीं रहा होता है। तब जोरा उससे कहती है कि मैं कहीं भी जाऊँ तुम मेरे पीछे पीछे आ जाओगे। अगले दिन जोरा मरी को कन्फ्रंट करती है। वो उससे कहती है कि मैं जानती हूँ तुम उससे प्यार करती हो, लेकिन क्या मेरा जाना जरूरी है? मरी कहती है कि मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ। तब जोरा ने कहा मैं उसके लिए कुछ भी कर सकती हूँ, सिर्फ प्यार ही काफी नहीं होता। मरी कहती है कि तुम प्यार नहीं सीख सकती। जोरा कहती है कि तुम इस बात पर गलत हो। फिर वो उसे ऊपर लेकर जाती है और उससे कहती है कि मैं जिस तरीके से प्यारे से प्यार करती हूँ मैं तुम्हें भी सिखाऊंगी। जोरा ने मरी को कुछ चीजें सिखाई जिससे प्यारे को अच्छा लगेगा। इसी के बाद वो हमेशा के लिए चले जाती है। कुछ दिन बीत जाते हैं और प्यारे यहाँ जोरा को मिस कर रहा होता है। इस बारे में वो हेनरी से बात करता है। हेनरी भी ये चाहता था कि वो उसकी लाइफ से चला जाए। वो उससे कहता है कि जब तुम जोरा से प्यार करते हो तो तुमने उसे जाने क्यों दिया? अगर वो तुम्हें नहीं मिली तो तुम जिंदगी भर पछताओगे। फिर वो जोरा के पीछे चला जाता है। जब ये बात मरी को पता चलती है तो वो काफी ज्यादा डिस्टर्ब हो जाती है। वो अब सैड रहने लग जाती है। हेनरी मरी की सिस्टर और उसकी मदर को बुलाता है। मरी की सिस्टर उससे बात करने की कोशिश करती है तो मरी बताती है कि मैं प्यारे से काफी ज्यादा प्यार करती थी, मैं उसे भुला नहीं सकती। हेनरी मरी की मदर को बताता है कि वो मुझसे बोल रही है कि उसे डिवोर्स चाहिए। फिर मदर कहती है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, बस तुम थोड़ा उसको एंटरटेन करो, अलग अलग जगह पर घुमाने ले जाओ, सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। समय बीतता है और मरी अब नॉर्मल होने लगती है। वो अब अलग अलग जगहों पर घूमने लगती है। एक दिन उसे प्यारे का फ्रेंड मिल जाता है। उसने मरी के लिए गिफ्ट लाया होता है।
वो एक राइटर होता है। मरी उससे कहती है, तुम्हारी राइटिंग स्किल काफ़ी अच्छी है, मैं हमेशा ही पढ़ते रहती हूँ। पियारे के फ्रेंड को ये बात अच्छी लगती है, इसलिए वो पियारे के फ्लैट में उसको मिलने बुलाता है। अब पियारे के फ्रेंड और मरी के बीच में अफेयर स्टार्ट हो जाता है। इसी दौरान मरी पियारे को लेटर भी भेजती थी और यहाँ पियारे भी उसे रिप्लाई करता था। इसी वजह से मरी पियारे के फ्रेंड से ब्रेकअप कर लेती है। वो कहती है कि मैं प्यार के वर्थ it नहीं हूँ, मैं तुमको डिजर्व नहीं करती। पियारे को भी मरी की काफी याद आ रही होती है, इसलिए अब वो वापस आ जाता है। वापस आने के बाद उसे उसके फ्रेंड की चिट्ठी मिलती है। उसमें लिखा होता है, मैं मरी के बिना जी नहीं सकता, इसलिए उसने सुसाइड कर लिया था। ये बात पता चलने के बाद पियारे काफी डिस्टर्ब हो जाता है। वो अपने आप को दोषी मानता है और इसलिए वो मरी से नहीं मिलता। मरी और उसके फ्रेंड की साथ में उसने बहुत सी फोटोज भी देखी होती हैं। मरी उसे समझाने की कोशिश करती है कि मैंने कभी भी तुम्हारे फ्रेंड से प्यार नहीं किया था, लेकिन वो इस बात को नहीं मानता। एक दिन हेनरी से पियारे को एक न्यूज़ मिलती है कि मरी अब प्रेग्नेंट है। उन्होंने डिसाइड किया होता है कि अगर उनको बेटा होता है तो उसका नाम भी पियारे ही रखेंगे। नेक्स्ट सीन में हम मरी की मदर को मरी को समझाते हुए देख सकते हैं, अब तुम प्रेग्नेंट हो और हेनरी ने तुम्हें बहुत अच्छे से संभाला है, अब सारी चीजें ठीक हो जाएंगी और तुम भी अब खुश रहो। मरी पियारे को लेटर लिखती है कि लास्ट टाइम जब हम मिले थे उसी के नाइन मंथ्स बाद मुझे बेबी होने वाला है, इसका मतलब ये बच्चा तुम्हारा है, तुम्हारे बिना मैं जिंदगी इमेजिन नहीं कर सकती। जब हेनरी का बेटा होता है तो हेनरी भी समझ जाता है कि ये उसका बेटा नहीं है। एक दिन हेनरी ने मरी और पियारे को पार्क में मिला दिया। वो दोनों एक दूसरे को देखकर काफी खुश होते हैं। पियारे ने फर्स्ट टाइम अपने बेटे को देखा था। पियारे ने मरी से कहा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मरी कहती है कि कितना देर, पंद्रह मिनट। उसे पता होता है कि पियारे कभी भी कमिट नहीं कर सकता। इसके बाद हेनरी और पियारे पार्क में अकेले में बात करते हैं। पियारे हेनरी से माफी मांगता है और उससे कहता है कि आज मैं जो कुछ भी बन पाया हूँ वो तुम्हारी वजह से है, मैं तुम्हारा कर्जदार हूँ। हेनरी कहता है कि तुम मेरी एक हेल्प कर सकते हो, तुम मरी के साथ अपना अफेयर कंटिन्यू रखो, क्योंकि वो चाहता था कि मरी हमेशा खुश रहे, भले इसके लिए खुद कॉम्प्रोमाइज क्यों ना करना पड़े। एक दिन मरी की मदर उससे मिलने आती है और उससे कहती है कि तुम्हारी फ्रेंड लुइस पियारे से काफी प्यार करती है और अब वो उससे शादी करना चाहती है। मरी की मदर को लगता था कि ये बहुत गलत डिसीजन है, लेकिन लुइस किसी की बात सुनने को तैयार नहीं थी। वो एक दिन अचानक पियारे के पास पहुंच जाती है और फिर दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। तब पियारे मरी को पूछता है कि क्या तुमने लुइस को मेरे पास भेजा था? मरी बताती है कि वो तुमसे शादी करना चाहती है, तुमने भी तो ये प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया है। पियारे कहता है कि तुम ये सब क्यों कर रही हो, मेरी शादी उससे क्यों करवाना चाहती हो? मरी बोलती है कि अगर तुम्हारी शादी हो गई तो तुम हमेशा यहीं पर रहोगे और हमेशा ही हम यहाँ मिलते रहेंगे। मरी और पियारे का जो अफेयर होता है वो उसके बारे में अब लिखने लग जाती है, जिसकी वो एक बुक बनाकर हेनरी को दिखाती है ताकि वो पब्लिश कर सके।
हेनरी भी इस बात पर मान जाता है और यहाँ पर लुइस और पियारे की शादी हो गई होती है। अचानक से उसकी आंखों की रोशनी कम होने लग जाती है और अब वो फुली ब्लाइंड हो गया होता है। लुइस उससे बहुत प्यार करती थी, इसलिए उसका काफी ख्याल रखती है। मरी पियारे से मिलने जाती है तो पियारे कहता है, क्या तुम मेरी सिचुएशन इमेजिन कर सकती हो? मैं पहले क्या क्या करता था और अब मैं क्या बन चुका हूँ। मरी कहती है कि तुम्हारे पास तुम्हारे फोटोग्राफ्स हैं। वो कहता है कि मेरा काम हमेशा मेरे दिमाग में रहेगा, मेरा काम हमेशा अमर रहेगा। मरी ने जो बुक लिखी होती है वो काफी फेमस हो जाती है। इसके बाद ये movie यहीं पर एंड हो जाती है। ये movie हमें सिखाती है कि सेल्फिश और अंधा लव कई लोगों की जिंदगी बर्बाद कर सकती है, हमारी खुद की और दूसरों की भी। अगर आपको ये movie अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी अगली movie ज़रूर देखिएगा। तब तक के लिए thank you and take care.